हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप सब बढ़िया। आज के लेक्चर में यार हम अपनी sorting वाली सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे। हमने अभी तक सिलेक्शन Sort पढ़ लिया है, बबल सॉर्ट पढ़ लिया है। आज के लेक्चर में हम insertion sort पढ़ेंगे, ठीक है। सिलेक्शन Sort और बबल सॉर्ट दोनों के लिए हमने पूरा एनालिसिस किया है टाइम का, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी देखी है, उनकी स्टेबिलिटी प्रॉपर्टी देखी है, ठीक है। अगर आपको स्टेबिलिटी प्रॉपर्टी क्या होती है ये नहीं पता है या इन दोनों एल्गोरिथम्स के बारे में नहीं पता है तो आप लास्ट दो लेक्चर्स देख लो पहले, ठीक है। और आज के लेक्चर में यार ये सारी चीज़ें, ये सारी चीज़ें हम insertion sort के लिए देखने वाले हैं। क्या algorithm है, एनालिसिस करेंगे टाइम कॉम्प्लेक्सिटी का, स्टेबल है या नहीं, ये सारी चीज़ें आज देखेंगे, ठीक है। So without further ado let's get started. So यार insertion sort के अंदर हम लोग एरे को इस तरह से मैनिपुलेट करते हैं कि at any given point of time हमारा एरे दो पार्ट्स में डिवाइडेड होता है। पहला पार्ट सॉर्टेड और दूसरा पार्ट अनसॉर्टेड। अब हर एक आइटरेशन में हम अनसॉर्टेड वाले पार्ट में से एक एलिमेंट को उठाते हैं और उसकी सही जगह ढूंढते हैं सॉर्टेड वाले पार्ट में, ठीक है। और जो भी उसकी सही जगह होती है किसी तरह से उसको उसकी सही जगह पर रख देते हैं, ठीक है। सो यार बेसिक प्रिंसिपल क्या है insertion sort के पीछे? क्या take one element from the unsorted part, iterate through the sorted part and find the correct position of this element. या देखो सिलेक्शन Sort में हम मिनिमम एलिमेंट सेलेक्ट करते थे और उसको करेक्ट जगह पर रख देते थे, ठीक है। बट insertion sort में हम मिनिमम एलिमेंट को ढूंढ के उसकी सही जगह पर नहीं रख रहे। Insertion sort में हमारे सामने जो चीज़ आ जाती है, ठीक है, हम उसको ही उसकी सही जगह पर रखते हैं। मिनिमम नहीं सेलेक्ट कर रहे हैं, जो एलिमेंट दिख गया उसी को उठा करके सॉर्टेड एरे के अंदर उसकी सही जगह पर रख रहे हैं। एक एग्जाम्पल से समझते हैं इस चीज़ को। लेट्स से आपके पास एक एरे है eight three six two four five, ठीक है। तो ये जो first part of the array है करंटली उसके अंदर सिर्फ एक एलिमेंट है और बाकी सारे जो एलिमेंट्स हैं वो second part of the array के अंदर है। इस first part of the array को हम सॉर्टेड रखेंगे, इस second part of the array को ये अनसॉर्टेड होगा क्योंकि अभी हम मैनिपुलेशन इधर करेंगे, इधर से उठा के, ठीक है।
तो यार हम हर एक एलिमेंट पे जाएंगे, ठीक है, स्टार्टिंग फ्रॉम थ्री, क्योंकि सॉर्ट अनसॉर्टेड एरे के अंदर फिलहाल पहला एलिमेंट थ्री है, तो हम थ्री को पिक करेंगे और हम थ्री को इस sorted part of the array के अंदर सही जगह पर रखेंगे, क्योंकि what we want is कि first half of the array, first part of the array तो हमेशा सॉर्टेड ही रहे, ठीक है। तो हम जो भी एलिमेंट पिक कर रहे हैं उसको हम उसकी सही जगह पर रखेंगे, ठीक है। तो अब यार देखो आप, अगर आप थ्री को उठा के उसकी सही जगह पर रखोगे तो थ्री की सही जगह क्या है, एट से पहले है, ठीक है, एट से पहले है। तो अब क्या हो गया, अब हमारे पास सॉर्टेड पार्ट के अंदर दो एलिमेंट्स आ गए, ठीक है, थ्री और एट दोनों सॉर्टेड में आ गए, सिक्स टू फोर फाइव अभी अनसॉर्टेड है। अब हम सिक्स पे आएंगे, अब हमें सिक्स को उसकी सही जगह पर रखना है सॉर्टेड पार्ट के अंदर, ठीक है। ये पार्ट सॉर्टेड है, ये पार्ट अभी अनसॉर्टेड है, ठीक है। तो सिक्स को सही जगह पर रखना है। देखो सिक्स की सही जगह क्या होगी, क्या यहाँ होगी सिक्स की सही जगह? नहीं, क्योंकि एट सिक्स से बड़ा है। क्या एट से पहले यहाँ सिक्स की सही जगह है? पता नहीं, डिपेंड्स ऑन कि यहाँ क्या नंबर है, है ना। आप देखो कि यहाँ पे थ्री है, तो हाँ यार थ्री के बाद ही सिक्स आना चाहिए और एट से पहले आना चाहिए, तो हमें सिक्स की सही जगह यार मिल गई, सिक्स की सही जगह है थ्री और एट के बीच में, ठीक है। तो ये एट हो गया आगे और सिक्स यहाँ आ गया। तो अब जो सॉर्टेड पार्ट है उसके अंदर थ्री सिक्स एट है, अनसॉर्टेड में टू फोर फाइव है। अब ये चीज़ यार कैसे होगी ये हम समझ लेंगे, उसकी टेंशन मत लो अभी आप। अभी आप फंडामेंटली ये समझो कि algorithm में कर क्या रहे हैं। हम एक हर एक एलिमेंट को पिक कर रहे हैं और उस एलिमेंट को सॉर्टेड पार्ट के अंदर उसकी सही जगह पर रख रहे हैं। सही जगह हम कैसे ढूंढेंगे वो हम अभी देख लेंगे, ठीक है। तो यार टू को अब हमें सॉर्टेड एरे के अंदर रखना है, पर सच that to को इसके अंदर प्लेस करने के बाद ये पूरा का पूरा सॉर्टेड ही रहना चाहिए, सॉर्टेड ऑर्डर ख़राब ना हो, ठीक है। तो कहाँ रखें, देखो यार यहाँ आएगी टू की सही जगह, ठीक है। तो यार ये जो टू है ये उठ के यहाँ जाना चाहिए, ठीक है, ठीक है। अब ये पार्ट सॉर्टेड है और अनसॉर्टेड के अंदर हम फोर को पिक करते हैं। फोर को उठाओ और फोर देखो कहाँ आना चाहिए। फोर, फोर की सही जगह यार ये दिख रही है थ्री और सिक्स के बीच में, तो फोर यहाँ आ जाना चाहिए सिक्स और एट से पहले, थ्री के बाद में, ठीक है। तो यहाँ फोर आ जाना चाहिए, सिक्स और एट यहाँ पर है। तो हमने सॉर्टेड के अंदर अब इतने सारे एलिमेंट्स रख दिए हैं, ये फोर यहाँ से हट गया है। अब अनसॉर्टेड में सिर्फ एक फाइव बचा है। अब इस फाइव को सही जगह पर रखना है, तो फाइव की सही जगह देखो क्या होगी, कहाँ आना चाहिए फाइव, यहाँ आना चाहिए यार, फोर और सिक्स के बीच में, राइट। तो इस फाइव को उठा करके हमें यहाँ रखना है, ठीक है। ये फाइव आ जाएगा यहाँ पर। अब आप देखो सॉर्टेड एरे जो है उसके अंदर सिक्स एलिमेंट्स आ गए, ठीक है। इनिशियली एरे के अंदर यार सिक्स एलिमेंट्स थे, तो सॉर्टेड पार्ट के अंदर सिक्स एलिमेंट्स आ गए हैं और अनसॉर्टेड पार्ट जो है एम्प्टी हो गया है। तो एक एक करके अनसॉर्टेड पार्ट में से उठा के एलिमेंट्स सॉर्टेड पार्ट में रख रहे हैं, ठीक है। अब मेन इशू यार यहाँ पर ये है कि हम ये करेंगे कैसे। अनसॉर्टेड पार्ट में से एलिमेंट को उठाना है और उसके अंदर उसकी सही पोजीशन ढूंढनी है सॉर्टेड पार्ट के अंदर। तो अभी हम ये डिस्कस करने वाले हैं कि यार अगर हमारे पास एक sorted part of the array है, ठीक है, मान लो ये sorted part of the array है और एक अनसॉर्ट एक एलिमेंट हमें मिल जाए जिसकी हमें सॉर्टेड पार्ट के अंदर करेक्ट पोजीशन ढूंढनी है, तो हम ये कैसे कर सकते हैं, ठीक है, ये हम देखेंगे अभी। लेट्स से यार आपके पास ये एलिमेंट्स रखे हुए हैं, इनके इंडाइसेस फिलहाल ये हैं, ठीक है। अब ये तो पूरा सॉर्टेड है, मान लो एट एन इंस्टेंट आप ये सॉर्टेड पार्ट के अंदर हो और ये पूरा सॉर्टेड है, ठीक है। अभी मैं सिर्फ आपको ये बता रही हूँ कि एक सॉर्टेड एरे के अंदर एक नए एलिमेंट की करेक्ट पोजीशन को कैसे ढूंढते हैं, ठीक है। तो यार एक नया एलिमेंट है लेट्स से सेवन, ठीक है, और हमें इस सेवन को सॉर्टेड पार्ट के अंदर करेक्ट प्लेस पर रखना है, ठीक है। तो क्या करें यार, हम यहाँ से देखना शुरू करते हैं, पहले एलिमेंट से फिफ्टीन और सेवन को कंपेयर करते हैं। क्या फिफ्टीन और सेवन के अंदर सेवन अपनी सही पोजीशन पे है? अगर हम इन दोनों को ही कंपेयर करें तो यार एक्चुअल में सेवन पहले होना चाहिए था, फिफ्टीन बाद में होना चाहिए था, ठीक है। तो हम अभी हम सेवन की करेक्ट पोजीशन पे नहीं पहुँचे हैं, बट हम ऐसा ही बार बार हम स्वैप्स करते रहेंगे, कंपेयर करते रहेंगे, तो हम अल्टीमेटली सेवन की सही पोजीशन पे पहुँच जाएंगे, ठीक है। तो अगर आप इन दोनों को कंपेयर करोगे तो आप देखोगे कि यार ये चीज़ स्वैप हो जानी चाहिए, फिफ्टीन सेवन से तो बड़ा ही है तो फिफ्टीन सेवन के बाद आना चाहिए, और लेकिन एक्चुअल में क्या हो रखा था, एक्चुअल में सेवन बाद में आ रहा था और फिफ्टीन पहले था, तो हमने स्वैप करके फिफ्टीन को बाद में कर दिया और सेवन को हमने पहले लिख दिया, ठीक है। अब हम सेवन और थर्टीन को यार कंपेयर करेंगे, उसमें भी यही है यार, थर्टीन तो बाद में ही आना चाहिए था। अभी सेवन की करेक्ट पोजीशन का पता नहीं, पर फॉर श्योर फोर्थ पोजीशन तो करेक्ट नहीं है, ठीक है। थर्टीन तो पक्का बाद में ही आना चाहिए था, तो हमें इन दोनों को भी स्वैप कर देना चाहिए, यहाँ सेवन आ जाएगा और यहाँ थर्टीन आ जाएगा, ठीक है। अब सिमिलरली इस सेवन को यार नाइन से कंपेयर करेंगे, यहाँ भी सही नहीं लग रहा है, नाइन तो बाद में ही आना चाहिए था और थ्री तो फिर इसका मतलब ये है कि थ्री सेवन की करेक्ट इंडेक्स नहीं हो सकती, तो यहाँ पे हमें स्वैप कर देना चाहिए, यहाँ हम सेवन लिख देंगे, यहाँ हम नाइन लिख देंगे। अब हम इन दोनों नंबर्स को कंपेयर करेंगे। अब यार देखो ये जो है ये करेक्ट ऑर्डर में है, ठीक है। तो अब हमें इसके पीछे कोई कंपैरिजन करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमें पता है कि यार हम ना सॉर्टेड एरे के अंदर थे अभी तक, तो अगर यहाँ पर हम एक करेक्ट कंक्लूजन पे पहुँचे हैं कि यार ये ऑर्डर जो है करेक्ट ऑर्डर पे पहुँचे हैं, ये ऑर्डर करेक्ट है, तो इसके पीछे जो है वो सारे ऑर्डर्स करेक्ट ही होंगे, फाइव से छोटे ही नंबर होंगे पीछे। तो हमें सेवन की जो करेक्ट पोजीशन है वो हमें यहीं मिल जाएगी, हमें उससे पीछे जाके ढूँढने की ज़रूरत नहीं है सेवन की करेक्ट पोजीशन को, ठीक है। जब पहली बार आपको ऐसी सिचुएशन मिलेगी कि यार अब तो अब तो ये जो सेवन है ये relative to the previous number सही जगह पर है, वो पॉइंट होगा कि आप सेवन की करेक्ट पोजीशन ढूंढ चुके होंगे और सेवन को आप करेक्ट पोजीशन पे रख भी चुके होंगे। अब आपने जो स्वैप्स करे यार ध्यान से देखो, जो बचा हुआ एरे था वो भी सॉर्टेड ही है, उसका ऑर्डर भी ख़राब नहीं हुआ है। बस हमने ये जो येलो लाइन है अब एक्चुअल में क्योंकि सेवन भी सॉर्टेड पार्ट का पार्ट हो चुका है अब, ठीक है, तो अब this whole array is sorted, ठीक है। तो एक एलिमेंट को, एक आउटसाइडर एलिमेंट को एक सॉर्टेड एरे के अंदर कैसे पुट करना है ये समझ आ गया। पीछे से कंपेयर करते हुए चलेंगे एडजेसेंट एलिमेंट्स को, जब भी ऑर्डर ख़राब दिखेगा स्वैप कर देंगे, और जब भी पहली बार ऑर्डर सही दिखेगा वहाँ रुक जाएंगे, वहाँ समझ जाएंगे कि अपनी सही जगह पर पहुँच चुका है, क्योंकि पीछे वाला एरे भी, उसके पीछे वाला एरे भी यार सॉर्टेड ही था, तो उसके पीछे जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो यार ये था insertion sort, इसका अभी हम code भी लिखेंगे, ठीक है। उससे पहले एक दो रियल लाइफ एग्जांपल्स डिस्कस करते हैं कि यार हमें insertion sort के थ्रू हम रियल लाइफ में कहाँ पर sorting कर रहे हैं, ठीक है। तो यार पहला एग्जाम्पल है शर्ट्स का। लेट्स से एक शॉप के अंदर यार साइज वाइज शर्ट्स लगी हुई हैं, ठीक है। तो इन सब का कुछ साइज़ है और हमें एक नई शर्ट लगानी है। ये जो ऑलरेडी शर्ट्स हैं यहाँ पर उन सब का साइज़ यार सॉर्टेड ऑर्डर में है, इस तरह से शर्ट्स लगी हुई हैं। अब मान लो बाहर से कोई एक नई शर्ट आती है जिसका साइज़ कुछ है, ठीक है, पर हमें नहीं पता वो क्या साइज़ है, कुछ भी साइज़ हो सकता है वो। लेट्स से एटीन ही है साइज़, ठीक है। और अगर हमें इस एटीन साइज़ वाली शर्ट को सही जगह पर रखना है तो हम क्या देख क्या करेंगे कि यार ये ट्वेंटी फोर और एटीन को देखेंगे कि यार ये जो एटीन है ये ट्वेंटी फोर से तो पहले ही आनी चाहिए थी, तो हम इस एटीन को यहाँ इंसर्ट कर देंगे। ये यहाँ आनी चाहिए थी ट्वेंटी फोर से पहले, एटीन यहाँ आनी चाहिए थी, ठीक है। अब हम देखेंगे कि यार नहीं, एटीन एक्चुअल में एटीन और ट्वेंटी टू को आप कंपेयर करोगे तो आप देखोगे नहीं यार एटीन तो ट्वेंटी टू से भी पहले आना चाहिए था, तो आप एटीन को ट्वेंटी टू से पहले इंसर्ट कर दोगे। आप देखोगे ट्वेंटी और एटीन है और एटीन तो ट्वेंटी से भी पहले आना चाहिए था, तो आप इसको यार ट्वेंटी से पहले इंसर्ट कर दोगे। अब यहाँ पे हम इंसर्ट करते करते बिल्कुल अपनी लाइन के एंड पे पहुंच गए हैं, तो अब हमें और ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो हम करेक्ट पोजीशन पे इंसर्ट कर रहे हैं। दूसरा एग्जाम्पल यार हो सकता है कार्ड्स का। जब हम कार्ड्स खेलते हैं तो एक इंसान कार्ड्स बांट रहा होता है, डिस्ट्रीब्यूट कर रहा होता है, और हम लोग अपने हाथ में उनको सॉर्ट करके रखते हैं। जैसे जैसे हमें कार्ड्स मिलते जाते हैं हम अपने कार्ड को सही पोजीशन पे इंसर्ट करते हैं। तो मान लो यार आपके पास कार्ड्स हैं थ्री फाइव एट टेन, ठीक है, थ्री फाइव एट टेन, ये कार्ड्स आपके पास ऑलरेडी हैं, ठीक है। अब जो कार्ड्स बांट रहा है यार उसने आपको एक सेवन नाम का कार्ड और दे दिया, तो अब आपको इस सेवन को अपनी सही पोजीशन पे इंसर्ट करना है, है ना। तो आप देखोगे कि यार ये कहाँ जाना चाहिए, क्या ये टेन से तो पहले ही जाना चाहिए, है ना। तो टेन को आप राइट साइड मूव कर देते हो और सेवन को यहाँ रखने की कोशिश करते हो, बट देन यू रियलाइज़ कि नहीं यार एट से भी पहले आना चाहिए सेवन, तो आप सेवन को यहाँ ला के रखते हो, सेवन को इस जगह इंसर्ट करने की कोशिश करते हो। फिर आप देखते हो कि यार फाइव और सेवन का अगर कंपैरिजन किया जाए तो अब सेवन सही जगह पर है, अब इससे पीछे जाने की ज़रूरत नहीं है, तो आप सेवन को यार यहाँ पुट कर देते हो। तो आप एक सॉर्टेड पार्ट के अंदर एक स्ट्रेंजर एलिमेंट को, एक आउटसाइडर एलिमेंट को इस तरह से इंसर्ट करते हो, ठीक है, एडजेसेंट एलिमेंट्स को कंपेयर करके। Insertion Sort में भी हम यही कर रहे हैं। Insertion Sort में भी हम यार एक एलिमेंट उठाते हैं, सॉर्टेड पार्ट में आइटरेट करके उसकी सही जगह को ढूंढते हैं और उसको वहाँ रख देते हैं। सही जगह को ढूंढना और रखना, ये काम कैसे हो पा रहा है, हम एडजेसेंट एलिमेंट्स को स्वैप कर सकते हैं, ठीक है। और जब तक आउट ऑफ ऑर्डर हैं चीज़ें हम स्वैप करते रहेंगे और अपना वैल्यूज़ चेंज करते रहेंगे। जो हमारा एक आइटरेटिंग वेरिएबल यूज़ करना पड़ेगा ना, हम आइटरेटिंग वेरिएबल को चेंज करते रहेंगे। ये चीज़ आपको code में ज़्यादा समझ आएगी, ठीक है। Now let's implement what we have discussed so far. हम लोग लेक्चर थर्टी नाइन में हैं, insertion sort, ठीक है। मेन डॉट java नाम की एक फाइल के अंदर हम मेन मेथड में एक एरे बनाएंगे, ठीक है। लेट्स से एरे है eight three six five four two, ठीक है। और हमें एक मेथड लिखना है insertion sort, जिसको हम ये एरे पास करेंगे एंड हमारी एक्सपेक्टेशन है कि insertion sort इस एरे ए को इंक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट कर देगा। डिक्रीजिंग ऑर्डर का code आप खुद से लिख सकते हो, सिमिलर लॉजिक होगा, साइंस बदलेंगे बस, ठीक है। तो सॉर्ट होने के बाद हमें इसे प्रिंट करके देख लेना चाहिए एक बार, तो हम प्रिंट कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे फॉर ईच वाला सिंटेक्स मैं यूज़ कर रही हूँ प्रिंट करने के लिए। आई होप कि आपको अभी तक ये वाली चीज़ आ गई होगी यार, फॉर ईच वाला सिंटेक्स तो आ ही जाना चाहिए अब तक, है ना, काफ़ी बार यूज़ कर चुके हैं, ठीक है। तो इम्प्लीमेंट करेंगे insertion sort मेथड, जो कि वॉइड रिटर्न टाइप रखेगा, क्योंकि कुछ भी रिटर्न नहीं करना है, उसे ए के अंदर ही चेंजेस करने हैं, ठीक है। एन यार हो गई हमारे एरे की लेंथ, और हमने जैसा कि डिस्कस किया कि हमें unsorted part of the array के अंदर ट्रैवर्स करना है और हर एक एलिमेंट को उसकी करेक्ट पोजीशन पे रखना है सॉर्टेड एरे के अंदर जाके। देखो ये जो फॉर लूप मैंने लगाया है आई का, वो वन से शुरू किया है। वो वन से क्यों शुरू किया है या जो हमने अभी एग्जाम्पल डिस्कस किया था eight three six two four five, इसको भी डिस्कस करते वक्त मैंने आपको स्टार्टिंग में क्या बात बोली थी कि यार ये जो एट है, हम ये मानते हैं कि जो पहला एलिमेंट है वो सॉर्टेड लिस्ट का ही पार्ट है, ठीक है। हमें क्या करना है, अनसॉर्टेड लिस्ट के हर एक एलिमेंट पे जाना है और उसे सॉर्टेड लिस्ट में डालना है। तो जो ज़ीरो एथ इंडेक्स पे एलिमेंट है उसको हम सॉर्टेड लिस्ट का ही पार्ट मान रहे हैं, इसलिए हम आई की वैल्यू को वन से शुरू कर रहे हैं। जब आई की वैल्यू वन होगी तब हम थ्री को सही जगह रखने की कोशिश करेंगे, जब आई की वैल्यू टू होगी तब हम सिक्स को सही जगह रखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। सही जगह कैसे रखते हैं, ठीक है, इस एग्जाम्पल को ना थोड़ा सा एक्सटेंड कर लेते हैं। मान लेते हैं कि आई की वैल्यू ना चल चल के यार हम लेट्स से कि आई की वैल्यू फोर हो गई है, वन टू थ्री के लिए प्रोसेसिंग हो चुकी है, वन टू थ्री के लिए प्रोसेसिंग हो गई होगी। इसका क्या मतलब होगा कि इतने एलिमेंट्स तो सॉर्टेड हो गए होंगे ऑलरेडी, ये सॉर्टेड पार्ट में होंगे और फोर और फाइव अनसॉर्टेड पार्ट में होंगे। मैंने डायरेक्टली आपको आई इक्वल टू फोर पे क्यों मूव किया है, क्योंकि अभी जो हम code लिखने वाले हैं उसका एक्सप्लेनेशन देने के लिए थोड़े ज़्यादा एलिमेंट्स हो गए हैं मेरे पास, ठीक है। तो मैं आपको ईजिली अभी आई इक्वल टू फोर से समझा पाऊंगी कि हमें इस फोर को करेक्ट पोजीशन पे कैसे रखना है code के थ्रू। वैसे तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि यार हम स्वैप करते रहेंगे एडजेसेंट एलिमेंट्स का, बट एक्चुअल में ये चीज़ कैसे होगी code में ये देखेंगे। सो करंटली आई की वैल्यू यार फोर है, ठीक है। हम एक और जे रख लेते हैं, एक और वेरिएबल जे नाम का, जिसको हम फोर से इनिशियलाइज करते हैं। ये फोर क्या है, आई है, तो जे को हम आई से इनिशियलाइज कर रहे हैं। ये जे पॉइंट कर रहा है उस एलिमेंट को जिसको हम करेक्ट पोजीशन पे रखने का ट्राई कर रहे हैं, ठीक है। तो फोर है वो एलिमेंट जिसको हमें सही जगह पर रखना है, और ये जो फोर है यार ये इंडेक्स फोर है, ये एलिमेंट फोर नहीं है, ये इंडेक्स फोर है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, हमें एडजेसेंट एलिमेंट्स को यार कंपेयर करना है। तो j is equal to four पे जो है उसको कंपेयर करना है, और जो जे माइनस वन पे है तो फोर और थ्री पे जो एलिमेंट्स पड़े हुए हैं उनको हमें कंपेयर करना है, ठीक है। तो आप ए जे और ए जे माइनस वन को कंपेयर करोगे, ठीक है। और अगर आपको ए जे किसी भी पॉइंट पे ए जे माइनस वन से छोटा मिलता है तो आपको स्वैप करना होगा, राइट। तो यहाँ पर आप देखोगे कि फोर छोटा है तो यहाँ पे स्वैप होना चाहिए, हमने स्वैप कर दिया, ठीक है। स्वैप करने के बाद हमें जे की वैल्यू को डिक्रीज़ कर देना चाहिए, हमें जे की वैल्यू को यार डिक्रीज़ कर देना चाहिए, क्योंकि अब फोर की इंडेक्स क्या है, ये जो फोर था इसका इंडेक्स पहले फोर था, लेकिन अब हमने स्वैप कर दिया है तो फोर का इंडेक्स अब क्या हो गया है, थ्री।
तो यार जे को हमने थ्री कर दिया, ठीक है। अब हमें फिर से जे और जे माइनस वन को कंपेयर करना है, ठीक है, एडजेसेंट एलिमेंट्स को कंपेयर करना है, ठीक है। तो ये जे भी हमें यार, जे एक्चुअल में हमें ट्रैवर्स करने में हेल्प कर रहा है, जे पॉइंट कर रहा है जिस एलिमेंट को हम सही जगह रखना चाहते हैं उसका करंट इंडेक्स क्या है, ठीक है। तो थ्री को और आप जो J is equal to three पे जो एलिमेंट पड़ा हुआ है उसको और जो जे माइनस वन पे एलिमेंट पड़ा हुआ है उसको, अब इन दोनों को कंपेयर करोगे यार फोर लेस देन सिक्स है तो आपको स्वैप करना चाहिए, ये फोर की करेक्ट पोजीशन नहीं हो सकती, तो यहाँ पर हम स्वैप करेंगे। स्वैप करने के बाद हमें जे को भी डिक्रीज़ कर देना चाहिए, तो अब यार जे यहाँ आ जाएगा, ठीक है। अब हम इस फोर को और इस थ्री को कंपेयर करेंगे, ए जे और ए जे माइनस वन को, ठीक है। यार ये ऑलरेडी करेक्ट ऑर्डर में है, अब ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होगी, तो हम सही जगह पर पहुँच चुके हैं। जैसा हमने इस एग्जाम्पल में भी देखा था कि यार जब हमें यहाँ पर करेक्ट ऑर्डर मिल गया था तो हमें और ज़्यादा पीछे जाके कंपैरिजन्स करने की ज़रूरत नहीं है, तो हम इस पॉइंट पे रुक सकते हैं जब ये वाली कंडीशन जो है ब्रेक हो जाए, ठीक है। तो यार हम कैसे कंपैरिजन्स कर रहे हैं, हमने एक और वेरिएबल लिया है जे नाम का, जिसको हमने आई से इनिशियलाइज किया है। हम इस जे और जे माइनस वन पे जो एलिमेंट्स हैं उनको हम हर पॉइंट पे कंपेयर करते हैं, ठीक है। क्या A J less than A J minus one है, ये चीज़ हम चेक करते हैं, ठीक है। अगर ये कंडीशन ट्रू हो जाती है तो हम स्वैप कर देते हैं ए जे को और ए जे माइनस वन को। उसके बाद हम जे को माइनस माइनस कर देते हैं, क्योंकि स्वैप कर दिया है हमने, इसका मतलब जो करंट एलिमेंट है वो उसका इंडेक्स एक कम हो गया होगा ना, इसलिए जे को माइनस माइनस कर दिया, ठीक है। स्वैप, स्वैप करने का कोड हमें लिखना आता है, तो हम इसको लिख देंगे temp is equal to A J, temp variable use करके कर रहे हैं, ठीक है। और ए जे माइनस वन के अंदर, ए जे के अंदर आप ए जे माइनस वन रख दोगे और ए जे माइनस वन के अंदर आप टेम्प रख दोगे, ठीक है। तो ये हमने स्वैप कर दिया ए जे और ए जे माइनस वन को, ठीक है। अब एक यहाँ पर इशू है यार, हमें ना यहाँ पर ये कंडीशन भी लगानी चाहिए कि यार जब तक जे ग्रेटर देन ज़ीरो है तब तक ही हमें ये करना है, क्योंकि जे इक्वल टू ज़ीरो हो गया तो हमें जे और जे माइनस वन को कंपेयर करने की ज़रूरत नहीं है। इसका मतलब ये है कि जिस एलिमेंट को हम सही जगह पर रखने वाले हैं वो जीरोथ इंडेक्स पे आ गया है, जीरोथ इंडेक्स से पीछे तो और कोई इंडेक्स होता ही नहीं है, तो इसका मतलब ये है कि वो सबसे छोटा एलिमेंट है, तो हमें और अंदर नहीं आना चाहिए, ठीक है। एक चीज़ और यार, ये जो जे ग्रेटर देन ज़ीरो वाली मैंने कंडीशन लगाई है ना, ये कंडीशन हमें पहले लगानी चाहिए, बाद में नहीं लगानी चाहिए। ऐसे नहीं लिखो इसको, ठीक है, ऐसे मत लिखो। जे ग्रेटर देन ज़ीरो है ये चीज़ पहले चेक करो, क्योंकि यार देखो एंड ऑपरेटर कैसे काम करता है। अगर जे ग्रेटर देन ज़ीरो होगा ये तभी इस वाली कंडीशन को चेक करेगा, ठीक है। पर अगर आप इसको आगे पीछे लिख दोगे, अगर आप पहले ये चीज़ करने लग जाओगे तो लेट्स से जे ज़ीरो है, आपने ऐसे लिखा हुआ है, आपने ऐसे लिखा हुआ है और जे की वैल्यू ज़ीरो है, तो यहाँ पे आप ए ज़ीरो और ए माइनस वन को कंपेयर करने लग जाओगे, ठीक है। तो एक नेगेटिव इंडेक्स एक्सेस हो रहा है तो गलत हो जाएगा, इसलिए हमेशा इस बात का ध्यान रखो, अगर इस तरह की आप कंडीशन लिख रहे हो तो चेक जो है पहले एक्सप्रेशन में लगाओ, ठीक है। एंड ऑपरेटर काम कैसे करता है, अगर यहाँ पर जे ज़ीरो होगा ना तो ये वाला एक्सप्रेशन चलेगा ही नहीं, वो यहीं से बाहर आ जाएगा, ठीक है। इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। चलो अब यार इतना सा ही code है यार, ये चल जाना चाहिए, इसको हम रन करके देखते हैं। तो यार देखो two three four five six eight sorted array हमारे पास आ गया, ठीक है। एक इसका क्विक dry run भी कर लेते हैं यार हम लोग, ठीक है, जिससे आपको बिल्कुल पूरी तरह समझ आ जाए। छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं एक, let's say array है फाइव फोर टू थ्री, या चलो पूरा ही फाइव फोर थ्री टू ले लेते हैं। ज़ीरो वन टू थ्री इसके इंडाइसेस हैं, एन फोर है विच इज़ द लेंथ. अब आई की वैल्यू वन होगी, ठीक है, आई की वैल्यू वन के लिए देख रहे हैं क्या हो रहा है। आई की वैल्यू वन के लिए हमने जे को इनिशियलाइज किया आई से, तो j is equal to one है, ठीक है। जे अभी आई और जे दोनों यहाँ पर ही पॉइंट कर रहे हैं, ठीक है, आई भी यहाँ है और जे भी यहाँ है। नेक्स्ट लाइन पे आएंगे, यहाँ चेक करेंगे क्या जे ग्रेटर देन ज़ीरो है, येस, और ए जे और ए जे माइनस वन को कंपेयर करेंगे, क्या A J less than A J minus one है, yes, so they should be swapped. तो हम अंदर आएंगे और फोर और फाइव को स्वैप कर देंगे, ठीक है। तो फोर और फाइव को हमने स्वैप कर दिया। चलो एक काम करते हैं, इसको इरेज करके ही लिख लेते हैं। तो यहाँ फोर आ जाएगा और यहाँ फाइव आ जाएगा, ये हमने स्वैप किया है, ठीक है। स्वैप हो गया। स्वैप के बाद हमें जे को माइनस माइनस कर देना चाहिए, तो जे की वैल्यू यार ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है। अब हम फिर से देखेंगे क्या while j greater than zero है, हाँ यार जे ग्रेटर देन ज़ीरो वाली कंडीशन देखो, ये यहीं पे ब्रेक हो जाएगा, जे ऑलरेडी ज़ीरो हो चुका है, जे ग्रेटर देन ज़ीरो नहीं है, ठीक है। तो हम आई इक्वल टू वन के लिए और कुछ नहीं करेंगे, हम आई की नेक्स्ट वैल्यू पे चले जाएंगे, आई की वैल्यू अब टू हो जाएगी, ठीक है। तो आई इक्वल टू वन से हमने एक्सपेक्ट क्या किया था कि वो फोर को सही जगह पे रख देगा, जो उसने रख भी दिया, फोर और फाइव हो चुका है, ठीक है। तो हम आई की नेक्स्ट वैल्यू टू पर आ जाएंगे, जिसके लिए जे इनिशियलाइज होगा यार टू से, ठीक है। जे टू से इनिशियलाइज हुआ, कंडीशन चेक करी, क्या j less than A J minus one है, येस, तो हमें इसको स्वैप कर देना चाहिए, तो थ्री की जगह फाइव आ जाना चाहिए और फाइव की जगह थ्री, ये स्वैप हमने कर दिया, ठीक है। अब हम जे की वैल्यू को डिक्रीज कर देंगे इस लाइन से, ठीक है। तो जे की वैल्यू वन हो गई। फिर से वाइल लूप की कंडीशन को चेक करोगे, जे ग्रेटर देन ज़ीरो है क्या? हाँ यार, जे ग्रेटर देन ज़ीरो है क्योंकि जे फिलहाल वन है। और फिर ये वाली कंडीशन चेक करोगे, क्या थ्री लेस देन फोर है? हाँ थ्री लेस देन फोर है, तो यहाँ पे स्वैप होना चाहिए। तो आप यहाँ थ्री लिख दोगे और यहाँ आप फोर लिख दोगे, ठीक है। उसके बाद आप जे को डिक्रीज़ करोगे तो जे ज़ीरो हो जाएगा, जे ज़ीरो हो गया। अब आप फिर से वाइल लूप की कंडीशन चेक करोगे, अगली आइट्रेशन करनी है या नहीं ये देखने के लिए, जे ग्रेटर देन ज़ीरो है क्या? नहीं, तो हम ये वाला एक्सप्रेशन चेक ही नहीं करेंगे क्योंकि यही वाला एक्सप्रेशन ट्रू नहीं है। एंड ऑपरेटर ऐसे ही काम करता है, कोई एक, एक भी एक्सप्रेशन इसको फॉल्स दिख जाता है तो ये आगे की कंडीशन चेक ही नहीं करता, क्योंकि ऑब्वियस है अगर एक भी फॉल्स दिख गया तो पूरा एक्सप्रेशन फॉल्स ही वैल्यूएट होने वाला अल्टीमेटली, ठीक है। तो यहाँ पर हमें जे ज़ीरो मिल चुका है, तो यार अब ये वाला लूप यहीं ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो जे का लूप ख़त्म हो गया, तो हम अब आई की वैल्यू को इंक्रीज़ कर सकते हैं। देखो ये वाला लूप यहाँ तक था ना, तो इस पॉइंट पे क्या होगा, इस पॉइंट पे आई की वैल्यू इंक्रीज होके थ्री हो जाएगी, थ्री हो जाएगी, ठीक है। तो आई थ्री हो गया, I is equal to three के लिए जे थ्री से इनिशियलाइज होगा, I is equal to three के लिए जे थ्री से इनिशियलाइज हुआ। आप चेक करोगे जे ग्रेटर देन ज़ीरो है, हाँ है। आप इन दोनों एलिमेंट्स को कंपेयर करोगे, इनका ऑर्डर आपको गलत दिख रहा है तो आप इनको स्वैप कर दोगे, यहाँ टू और यहाँ फाइव आ जाएगा, ठीक है। और जे की वैल्यू को आप डिक्रीज़ कर दोगे, जे की वैल्यू को डिक्रीज़ कर दिया। अब J is equal to two और J is equal to one, क्योंकि ए जे और ए जे माइनस वन पे कंपेयर कर रहे हो ना, तो टू और फोर को कंपेयर करोगे, इनका ऑर्डर भी गलत दिखेगा तो इनको भी स्वैप कर दोगे, इनको स्वैप करके जे की वैल्यू को वन कर दोगे, जे की वैल्यू वन हो गई। उसके बाद फिर से कंडीशन चेक करोगे, कंडीशन ये वाली तो ट्रू है ही, ये वाली भी चेक कर रहे हो, क्या टू लेस देन थ्री है? हाँ यार टू लेस देन थ्री है, तो यहाँ पे भी स्वैप होना चाहिए, स्वैप कर दिया और जे की वैल्यू को यार ज़ीरो कर दिया, ठीक है। अब जे की वैल्यू ज़ीरो हो गई, कंडीशन ट्रू नहीं होगी, तो इस वाइल लूप से हम बाहर आ जाएंगे, ठीक है। वाइल लूप से बाहर आ गए तो आई की वैल्यू फोर हो गई, आई की वैल्यू जैसे ही फोर हुई तो ये वाली कंडीशन फॉल्स हो गई क्योंकि फोर लेस देन फोर नहीं है, ठीक है। तो अब इस पॉइंट पे देखो यार एरे क्या है, टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। तो हर एक पॉइंट पे हर एक एलिमेंट को उठा करके अनसॉर्टेड पार्ट से सॉर्टेड में करेक्ट जगह पर रख रहे हैं, और इस तरह से अनसॉर्टेड पार्ट एंड में खाली हो जाता है और सॉर्टेड पार्ट के अंदर पूरे एन एलिमेंट्स आ जाते हैं, ठीक है। Now let's see the time complexity of this code. देखो ये तो एक लूप है, लूप के अंदर एक ही स्टेटमेंट लिखी हुई है, ये एक सिंपल स्टेटमेंट है, ठीक है। बेसिकली इनपुट साइज पे डिपेंडेंट नहीं है ना, जे इक्वल टू आई बस एक असाइनमेंट है, तो ये कांस्टेंट टाइम है, मान लो कि ये सी कांस्टेंट टाइम है, ठीक है।
इसमें सी टाइम लग रहा है। उसके बाद एक लूप है, लूप के अंदर कुछ कुछ हो रहा है, लूप कितनी बार चल रहा है वो हमें देखना पड़ेगा, बट लूप के अंदर देखो क्या हो रहा है। लूप के अंदर तो सारे कांस्टेंट टाइम ऑपरेशंस ही हैं, तो आप इसको भी सी ही मान सकते हो, ठीक है। आप यार इनको सी वन सी टू भी लिख सकते हो या आप इन दोनों को सी भी लिख सकते हो। डिस्टिंक्शन रखने के लिए मैंने अभी सी वन सी टू रख दिया है, ठीक है। अब यार टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की बात करते हैं। या लेट्स से कि आपको एक सॉर्टेड एरे ही इनपुट में मिल जाए वन टू थ्री फोर फाइव, तो आप देखो आप इस वाइल लूप के अंदर ना कभी भी नहीं जाओगे। आई की वैल्यू वन से शुरू होगी और ये वाली कंडीशन ट्रू ही नहीं होगी, तो आप आई इक्वल टू वन के लिए इस लूप के अंदर नहीं जाओगे। आई इक्वल टू टू हो जाएगा तो भी आप जे वाले लूप के अंदर नहीं जाओगे। आई इक्वल टू थ्री हो जाएगा तो भी आप जे लूप के अंदर नहीं जाओगे। आई इक्वल टू फोर हो जाएगा तो भी आप जे लूप के अंदर नहीं जाओगे, क्योंकि ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई होगी ही नहीं, ठीक है। तो ऑलरेडी सॉर्टेड एरे के अंदर ये वाइल लूप एक भी बार नहीं चलता है, ठीक है। लेकिन ये जो आई वाला लूप है ये तो एन माइनस वन टाइम्स चलता है ना, एन माइनस वन टाइम्स चल रहा है बाहर वाला लूप, और इसके अंदर कितना काम हो रहा है, लेट्स से कांस्टेंट टाइम लग रहा है कंडीशन चेक करने में, असाइनमेंट में, तो वो कांस्टेंट टाइम लग रहा है। सी वन मान लो उसको, सी मान लो, कुछ भी मान लो। ये मैं बेस्ट केस की बात कर रही हूँ जब वाइल लूप एक भी बार नहीं चला। जब वाइल लूप एक भी बार नहीं चला, कब नहीं चला, जब हमें ऑलरेडी सॉर्टेड एरे मिला। तो बेस्ट केस में, बेस्ट केस में हम ओ ऑफ एन टाइम में ये कर पाए। एन माइनस वन सी था, कॉन्स्टेंट्स को इग्नोर किया, बिग ओ नोटेशन में ओ एन मिल गया हमको, ठीक है। टेक्निकली हमें ओमेगा एन लिखना चाहिए, अभी मैंने ओ लिख दिया है, बट क्योंकि बेस्ट, बेस्ट केस को हम ओमेगा से रिप्रेजेंट करते हैं, एवरेज को थीटा से और वर्स्ट को बिग ओ से, ठीक है। चलो अब मान लो वर्स्ट केस आपको मिल जाता है। वर्स्ट केस में क्या है कि यार इनपुट के अंदर बिल्कुल ही उल्टा सॉर्टेड एरे मिल जाए, इंक्रीजिंग में सॉर्ट करना था, डिक्रीजिंग आपको मिल जाए, बेसिकली रिवर्स मिल जाए एकदम जो आंसर है उसका, ठीक है। उस केस के अंदर I is equal to one के लिए आप देखोगे, I is equal to one के लिए एक स्वैप होता है, ठीक है, एक कंपैरिजन होता है। I is equal to two के लिए दो होते हैं, आई इज इक्वल टू तीन के लिए तीन होते हैं, ठीक है। क्योंकि लेट्स से हम यहाँ खड़े हैं तो हम सारे एलिमेंट से जाके पीछे के जितने भी एलिमेंट्स हैं उन सबसे कंपेयर कर रहे हैं, तो अप्रॉक्सीमेटली यार वन टू थ्री इस ऑर्डर में जो है कंपैरिजन्स और स्वैप्स चल रहे हैं हमारे, ठीक है। तो उस केस में आई की वैल्यू देखो लास्ट तक कहाँ जाएगी, एन माइनस वन तक जाएगी, लास्ट में एन माइनस वन स्वैप्स होंगे। बेसिकली ये वाला जो स्टेटमेंट है ये वर्स्ट केस में हर एक हर एक बार हर आई की वैल्यू के लिए आई टाइम्स चल रहा होगा, ठीक है। तो आई इक्वल टू वन के लिए ये एक टाइम चलेगा, आई इक्वल टू थ्री के लिए तीन टाइम चलेगा, I equal to N minus one के लिए एन माइनस वन टाइम्स चलेगा, ठीक है। तो हमें ये निकालना है कि टोटल टाइम इसमें कितना लग जाएगा। आई की वैल्यू तो वन से एन माइनस वन तक है, हर एक आई के लिए जे कितनी बार चल रहा है, जे के अंदर कितनी बार आ रहे हैं, ये यहाँ लिखा हुआ है। तो इन सबको अगर हम ऐड कर दें, one plus two plus three up to N minus one, ठीक है, तो अगर आप इसका सम करोगे तो आपको मिलेगा N N minus one by two, ठीक है। जिसको आप बिग ओ में लिखने जाओगे तो आप जिसको आप इसको ओ एन स्क्वायर लिख पाओगे, ठीक है। बाकी जो क्योंकि N square by two minus N by two बनेगा ना, तो बिग अगर एन की वैल्यू बहुत बड़ी है तो एन स्क्वायर के कंपैरिजन में एन तो एक माइनर डिग्री टर्म है, उसको इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एन स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। एवरेज केस में भी यही होगा, एवरेज केस में भी हम मान सकते हैं कि अप्रॉक्सीमेटली एन स्क्वायर ऑपरेशंस हो रहे होंगे, ठीक है। तो एवरेज केस की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी भी एन स्क्वायर ही है, बेस्ट केस की एन है, वर्स्ट केस की एन स्क्वायर है, ठीक है। यार टाइम कॉम्प्लेक्सिटी के कैलकुलेशंस, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी के दो लेक्चर्स हैं, आप वो दोनों लेक्चर्स देख लो अगर आपको टाइम कॉम्प्लेक्सिटी समझने में, कैलकुलेट करने में दिक्कत आती है, ठीक है। वो दोनों लेक्चर्स आप देख लो एक बार, आई हाईली रिकमेंड, क्योंकि हमने अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस भी किए हुए हैं टाइम कॉम्प्लेक्सिटी के लेक्चर में कैलकुलेशन के, ठीक है। तो वो आप एक बार देख लो, ठीक है। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी यार हमने डिस्कस कर ली। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी ओ वन है because we are not using any extra space. हमने एरे को इन प्लेस ही सॉर्ट कर दिया है, हमने कोई और नया स्पेस नहीं यूज़ किया, हमने वेरिएबल्स यूज़ करे हैं छोटे छोटे, but those are not dependent upon, you know, those are not dependent upon the size of the input, ठीक है। तो ग्रोथ नहीं हो रही है स्पेस के अंदर प्रोपोर्शनल टू द इनपुट, इसलिए स्पेस इसका कांस्टेंट है, ठीक है, कांस्टेंट स्पेस है। Now is insertion sort a stable algorithm. Stable algorithm क्या होती है कि अगर डुप्लीकेट एलिमेंट्स प्रेजेंट है तो जो ओरिजिनली उनके अंदर रिलेटिव ऑर्डर है, जो ओरिजिनल एरे के अंदर उनका रिलेटिव ऑर्डर है, सॉर्टेड एरे में क्या वो रिलेटिव ऑर्डर चेंज हो गया या नहीं। तो यार insertion sort में रिलेटिव ऑर्डर चेंज नहीं होता, क्योंकि आप ये वाली लाइन देखो, हम स्वैप सिर्फ तब करते हैं जब हमें लेस देन मिलता है नंबर, ठीक है। इक्वालिटी पे हम छोड़ देते हैं, हम स्वैप करते ही नहीं है। तो insertion sort एक स्टेबल algorithm है, ठीक है। अब यार एप्लीकेशंस ऑफ insertion sort कब यूज़ होती है insertion sort? यार देखो, जब हमारे पास नंबर ऑफ एलिमेंट्स जो हमें सॉर्ट करने हैं वो कम हो तब, और दूसरा लेट्स से कि कुछ पार्ट ऑफ द एरे ना ऑलरेडी सॉर्टेड है, तो ओवरऑल नंबर ऑफ जो comparison, overall number of swaps जो हैं वो रिड्यूस हो जाते हैं, ठीक है। अगर ऑलरेडी सॉर्टेड एरे आ गया तो ओ एन में ही चल जाती है, और ओवरऑल नंबर ऑफ स्वैप्स भी कम हो जाते हैं अगर एक part of the array let's say sorted है, या फिर some part of the array let's say sorted है, ठीक है। विद दैट यार we have come to the end of this lecture, और हमने insertion sort के बारे में आज सारी चीज़ें पढ़ी।
algorithm हम देख चुके हैं कि हम करेक्ट पोजीशन पे जाकर रख देते हैं एलिमेंट को, है ना, अनसॉर्टेड लिस्ट में से उठा के दो पार्ट में एरे को हम डिवाइडेड मानते हैं हर पॉइंट पे, सॉर्टेड और अनसॉर्टेड। अनसॉर्टेड से उठाते हैं, सॉर्टेड में डाल देते हैं, ठीक है। टाइम कॉम्प्लेक्सिटीज़ की बात की हमने। वर्स्ट केस में तो यार एन स्क्वायर टाइम लग रहा था, एवरेज केस में भी एन स्क्वायर लग रहा था, बट बेस्ट केस में एन लग रहा था, क्योंकि जो इनर लूप है वो चलता ही नहीं है कभी भी, अगर हमें ऑलरेडी सॉर्टेड एरे मिल जाए तो। बेस्ट केस है क्या, पूरा एरे सॉर्टेड ही मिल गया। वर्स्ट केस क्या है, रिवर्स सॉर्टेड मिल गया, ठीक है। इन प्लेस है क्या ये algorithm? हाँ यार इन प्लेस है। स्टेबल है? हाँ स्टेबल भी है, ठीक है।